तो मेरा जीवन क्या है, मैं गुरुग्राम की धरती पर इस गौरव के नाम को लौटाने के लिए जीवन को समर्पण करना चाहता हूँ। इस नाते से प्रयास शुरू किया है कि जिसका इतिहास अच्छा होता है उसका भविष्य अच्छा होता है।
जी जी।
आइनॉक्स मॉल है, उसके यहाँ पहले कभी हीरो सिनेमा होता था, पंजाब के हीरो सिनेमा, उसका नाम बदला फिर जय सिनेमा हुआ।
अच्छा, हीरो सिनेमा पहले।
एक मियांवाली पाकिस्तान में है, एक मियांवाली कॉलोनी हमारे गुरुग्राम में है।
नमस्कार, मैं हूं मनप्रीत और एक बार फिर से स्वागत है आपके खास कार्यक्रम हेलो गुरुग्राम में, जहां पर बात करते हैं हम शख्सियतों के बारे में जिन्होंने गुरुग्राम को एक नई दिशा देने में सहयोग किया है। और अगर साथ ही साथ अगर हम बात करें गुरुग्राम की, गुरुग्राम को जिन्होंने बढ़ते हुए देखा है, चाहे हम इंडस्ट्रीज की बात करें, चाहे हम इंफ्रास्ट्रक्चर्स की बात करें, चाहे हम गुड़गांव से गुरुग्राम की बात करें, जी हाँ, आज उस शख्सियत से आपको मिलवाने जा रहे हैं जिन्होंने ये एक कार्य स्टार्ट किया था, एक विजन लेकर चले थे अपने दिमाग में कि गुड़गांव को गुरु द्रोण की धरती गुरुग्राम का नाम दिलवाना है, और वो कैसे दिलवाना है ये उन्हीं की जबानी जानेंगे और उनसे जानेंगे क्या विजन लेकर चले थे, क्या मिशन लेकर चले थे, क्या सोच लेकर चले थे। और गुरुग्राम के पहले deputy mayor parminder kataria जी हमारे साथ मौजूद हैं, चलिए उनसे बात करते हैं। नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, नमस्ते जी, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जी।
सबसे पहले deputy mayor गुरुग्राम के, क्या कहेंगे, क्या सोच आई थी जब आप बने तो, क्योंकि पूरा रॉ गुरुग्राम मिला था आपको, क्या सोच आई थी तब?
हाँ, सबसे पहले तो धन्यवाद प्रभु का, माँ शीतला का, राव इंद्रजीत का, मेरे सारे parshad साथियों का, जिन्होंने मुझे प्रथम deputy mayor बनाने का मौका दिया, उन्होंने बनाया।
जी जी।
उसके लिए आपके चैनल के माध्यम से मेरे सभी काउंसलर साथी, राव इंद्रजीत, उस समय के मेरे सभी साथी, मेरे parshad, parshad साथी और मेरे वार्ड के लोग, उन सबका मैं आपके चैनल के माध्यम से धन्यवाद करता हूँ। तो बात करें सबसे पहले तो मुझे सौभाग्य मिला प्रथम deputy mayor के नाते काम करने का। तो जब हम पहला पहला निगम बना था, निगम बनने के बाद जो बेसिक सुविधाओं की बात थी, सबसे पहले उस पर जोर दिया गया।
जी जी। जी जी।
आप अगर 2011 से 16 के बीच में बात करें, पूरे गुरुग्राम का अगर विश्लेषण करेंगे, काम के ऊपर आधार पर उसका वर्गीकरण करेंगे, तो सबसे ज़्यादा सीवर लाइनों का काम उस समय पर हुआ, सबसे ज़्यादा वाटर लाइनों का काम उनका हुआ, सबसे ज़्यादा रोड बनाए गए।
जी जी।
आप बहुत से देखोगे 2011 से लेकर आज जो रोड बने थे, शायद अभी उनको बनाने की आवश्यकता नहीं है। तो विकास की गति कहें, अनेक ऐसे जो मुख्य रोड है, मैं रेलवे रोड की बात करूं, हमारा 2011 में शुरू हुआ था, आज रेलवे रोड आज भी बहुत अच्छी कंडीशन में है, आए दिन उस पर पानी नहीं जमता। मैं अपने आसपास के इलाके की बात करूं, हम पालम विहार रोड की बात करें, पालम विहार रोड बनाया गया, पालम विहार रोड पर हालत ख़राब थी, बेस्टेक के सामने गाड़ियाँ फंस जाती थी, लेवल नीचे था, गाड़ियाँ ट्रैक्टर से खींचकर बारिश के दिनों में निकाली जाती थी, उस स्थिति से आराम मिला। तो अनेक कार्य उस दौरान में बहुत कार्य हुए और जो गुरुग्राम को बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी।
और अगर हम साथ ही साथ कहें, आपने गुरुग्राम को बचपन से लेकर अभी अगर हम जवानी का दौर भी नहीं कहेंगे, अभी तो एज अभी स्टार्ट हुई है, वो चल रहा है, तो कभी दिमाग में ये चीजें भी आती थी आपके कि भाई गुड़गांव से आपने गुरुग्राम बनाने का इसको सोचा, तो पहले कुछ स्टडी की थी इसके बारे में, कुछ हिस्ट्री के बारे में पढ़ा था या क्या दिमाग में आया था?
हाँ। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। मैं भगवान की कृपा से मैं इसी गुरुग्राम में पैदा हुआ हूँ, बाई बर्थ पैदा हुआ हूँ। मुझे यहाँ की हिस्ट्रिकल जानकारियाँ बचपन से थी।
जी।
मैं जिस गांव में रहता हूँ, जिस गांव में मेरा जन्म हुआ, असल में वो गुरु द्रोणाचार्य का गांव था।
जी।
अब इस शहर की तरक्की की बात करूँ, मैं आपको गहराई से शुरुआत की बात बताता हूँ। इस गुरुग्राम जिले में एक गांव होता था, गुरुग्राम गांव, गुरुगांव गुरुगांव गांव, उसका गुरुग्राम गांव था, वो ऐसे गुरु गांव था।
गुरुग्राम या गुड़गांव? जी।
गुरु गांव से, क्योंकि ग्राम शब्द हिंदू उच्चारण है और गांव जो है हमारी लोकल भाषा का शब्द है, हरियाणा कल्चर की भाषा का।
जी जी जी।
तो यह गुरु गांव था। उस गुरु गांव का जो गांव था वो द्रोणाचार्य की नगरी थी, द्रोणाचार्य को मिला हुआ गांव था। उसी में पिंछोकरा झोड़ था, जो पांडवों द्वारा स्थापित झोड़ था। उसकी मान्यताएं आज भी चालू हैं, लोग गुरुग्राम के लोग उसको मानते भी हैं। तो वहाँ से बदलते बदलते जैसे शहर बढ़ा, जब अंग्रेजों का राज आया तो अंग्रेजों के राज में एक छावनी यहाँ पर बनाई गई थी, शहर डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया।
जी। जी जी।
तो डिस्ट्रिक्ट के दर्जे के नाते जो आज हम राजा रतिराम का एरिया कहते हैं, जिसको हम सदर बाजार कहते हैं, इस इलाके में कभी ये जंगल था।
जी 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 जी।
इस जंगल में उन्होंने आकर बाहर शहर से, गांव से काफ़ी दो किलोमीटर दूर, गुरुग्राम गांव से दूर दो किलोमीटर दूर शहर की स्थापना की।
जी।
उन्होंने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बनाया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बनाने से सैनिकों की व्यवस्था हुई, प्रशासनिक अधिकारियों की व्यवस्था हुई और एक डिस्ट्रिक्ट रूप में काम की पहचान शुरू हुई। अंग्रेजों का इस एरिया का दक्षिण हरियाणा का हेडक्वार्टर बना। हेडक्वार्टर बनने के कारण, अधिकारी रहने के कारण, इसलिए व्यापारी भी आया, उसका नाम रखा गया। आज भी अगर आप किसी भी लोकल गांव में जाएंगे तो अगर उनसे अगर आप बात करेंगे तो आज भी वो सदर बाजार नहीं कहते, बाजार उनको कहते हैं हम छावनी जाने।
जी जी।
छावनी शब्द जो है वो आर्मी से जुड़ा हुआ शब्द है। तो सदर बाजार, हाँ सदर बाजार पहला, पहली अगर शुरुआत कहें, शहर का विकास का पहला कदम अगर रखा गया तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद रखा गया।
तो ये सदर बाजार के लिए यूज होता और सदर जी जी।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बना। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बनने के कारण उसकी व्यवस्थाएं शुरू हुई और उस नाते से जो सबसे पहला सदर बाजार, वहाँ जो अधिकारियों के लिए बाजार की आवश्यकता थी, उस कारण आहिस्ता आहिस्ता व्यापारी यहाँ से इस आसपास इलाके की बात करें, आज भी आप अगर सदर बाजार में जाएंगे तो सबसे ज़्यादा आसपास गाँव के, गुरुग्राम गाँव के व्यापारी हैं जिनकी बहुत ज़्यादा दुकानें हैं।
जी जी। जी जी। जी जी।
आप जाएंगे बात करेंगे, कासण के व्यापारियों की बहुत अधिक संख्या है, बादशाहपुर के अधिकारियों की बहुत, उसकी व्यापारियों की बहुत संख्या है। अगर बात करें तो बहुत से बाजार आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होते गए। जैसे गुरुग्राम का गांव का बड़ा बाजार था जिसमें दस बारह गांव जुड़े हुए थे, वो आहिस्ता आहिस्ता उनकी दुकानें जब शहर में होने लगी तो उन आसपास के गाँव लोग वहाँ जाने शुरू हो गए।
जी जी।
तो इस तरह से एक बड़े बाजार के साथ शुरुआत हुई थी गुरुग्राम की।
जी जी।
गुरुग्राम से दो किलोमीटर खेतों के बीच में अगर बात करी जाए, इस पुराने नक्शे की बात करी जाए, किसी आप सत्तर पिचहत्तर अस्सी साल के व्यक्ति से यदि बात करेंगे तो बताएगा कि गांव से हम पैदल आते थे, कच्चे रास्ते थे और शहर में बाजार लेने, शहर का मतलब छावनी में आते थे, तो सदर बाजार, हाँ, छोटा सा सदर उसमें,
जी, सदर बाजार जॉब। और अगर बात करें, बीच बीच में मैं इंटरप्ट करती रहूंगी क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है गुरुग्राम के बारे में जानने का, जिसमें हम इतने सालों से रह रहे हैं।
हाँ जी, हाँ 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 जी,
आज तो मिलेनियम सिटी है, बट पहले क्या स्थिति थी वो भी हम जानेंगे।
मैं अब आहिस्ता, हाँ बताइए।
जी, तकरीबन सदर बाजार कितने साल पुराना जो है हम कह सकते हैं?
या मैं ये कहूँ कि ये जो शुरुआत हुई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बना उसके बाद से शुरुआत हुई और उन्नीस सौ तक इसे अच्छी तरह अपना वैभव ले चुका था, पहचान ले चुका था।
जी। जी जी।
और मैं ये कहूँ कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से जो अगर कदम कहूँ परिवर्तन का, पहला परिवर्तन कदम अठारह सौ सत्तावन के बाद शहर का आया, दूसरा कदम उन्नीस सौ सैंतालीस में आया।
जी जी। जी जी। जी जी।
उन्नीस सौ सैंतालीस में कदम इसलिए आया कि जब देश बटा, दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटी, तो उस कारण इस शहर में जो हमारे हिंदू भाई उस इलाके से आए थे, जो हिंदुस्तान का टुकड़ा कट गया उस इलाके से आए थे, तो उनके लिए सबसे पहले कैंप बनाया गया था।
जी। जी।
दो मुख्य कैंप थे।
अच्छा।
अगर बात करें सबसे पहले कैंप, तो एक भीमनगर कैंप था, अर्जुन नगर कैंप था।
अच्छा।
दो कैंपों में आकर उन्होंने रहना शुरू किया। ये खेतों के बीच में बनाया हुआ कैंप था। यहाँ एग्रीकल्चर काम होता था उन जगह, जहाँ अर्जुन नगर है और जहाँ भीमनगर है, यहाँ पर एग्रीकल्चर काम।
अच्छा।
सैंतालीस की अगर बात करी जाए, कोई बुजुर्ग अगर सैंतालीस का जिंदा हो तो उस बार यहाँ आया हो, उसको पूछ लेना कि उन्होंने खेतों के बीच में आकर अपनी जो है ये कैंप लगा था और उस कैंप में रहना शुरू किया था, जो आज शहर के मध्यम में है, जो शहर के मध्यम में।
ओ अच्छा, मध्यम में है। जी जी।
अगर लगा लो कि आप बाजार से कितनी दूरी पर हैं, दोनों के दोनों के बीच में एक डेढ़ किलोमीटर की दूरी है, समझ लो कि उस बीच में खाली जगह थी, तो वहां आकर बसा।
जी जी जी। दूरी। जी जी।
उस शहर का दूसरा कदम उठा। उसमें शहर में क्या हुआ कि फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारे आसपास जहां हमारे मुसलमान यहाँ से गए, उन गाँव में हिंदू आबादी जो रही वो व्यापारी कम्युनिटी थी, वो व्यापार काम करना जानती थी और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता शहर में पलायन की शुरुआत हुई। सबसे पहले हमारे यहाँ जो चाहे धनकोट की बात करें, चाहे गढ़ी की बात करें, जो आसपास चौमे की बात करें, इन गाँव में पंजाबी समाज का लोग, जिसको आज हम पंजाबी कहते हैं, हमारे हिंदू भाई वहाँ जो आए थे, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता शहर में पलायन किया। उसके कारण ये इसके साथ फिर एक, एक कॉलोनी और बनी, न्यू कॉलोनी, जहाँ सभ्य पंजाबी समाज का व्यक्ति था, उन्होंने एक कॉलोनी बनाई जो आज सबसे उस समय की सबसे अच्छी कॉलोनी होती थी।
हम्म हम्म। और सेक्टर चार को सबसे पहला डेवलप।
उससे नहीं, उससे पहले न्यू कॉलोनी, इससे पहले ये तो बाद का विषय आया, सेक्टर चार बहुत बाद का, ये पहले की बात करूं मैं।
अच्छा, सेक्टर चार से भी पहले का था न्यू। ओके।
न्यू कॉलोनी आई, फिर उसके बाद एक मियांवाली से रहने वाले लोग थे, उन्होंने अपने उस संस्कृति को जिंदा रखते हुए आज भी एक, आप भी आप बात करते हुए देखते होंगे मियांवाली कॉलोनी, उन मियांवाली से जुड़े हुए लोगों ने अपने शहर के वहाँ की, वहाँ के उस शहर से आए थे, उनका उसके प्रति प्रेम था, उस प्रेम के नाते उन्होंने उस कॉलोनी का नाम आज भी मियांवाली कॉलोनी, यहाँ एक मियांवाली पाकिस्तान में है, एक मियांवाली कॉलोनी हमारे गुरुग्राम में है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सिमिलरिटी, कहीं ना कहीं लगाव होता है जो हमने बचपन से देखते हैं, हाँ अटैचमेंट होता है, तो उस कारण आज भी मियांवाली, तो मियांवाली कॉलोनी बहुत अच्छी बसी, न्यू कॉलोनी अच्छी बसी, फिर उसके बाद चार आठ मरला बसा, उसके बाद जो आबादी मध्यम आबादी थी वो मदनपुरी की तरफ निकली, अर्जुन नगर, अर्जुन नगर से निकलते मदनपुरी बनी।
अच्छा। जी जी। मियाँ वाली कॉलोनी। मियाँ वाली। ओ जगह का। जी जी जी। जी जी।
फिर उसके बाद उसी की बात करूं तो जब ये न्यू कॉलोनी के बाद की बात करूं तो शिवपुरी कॉलोनी बसी, वो लीगल तरीके से बसी, उसकी फॉर्मेलिटी पूरी सरकारी करके उसको बनाई गई, अच्छे तरीके से बनाई, वो भी खेतों में बनाई गई थी।
जी, जी, जी। जी।
तो इस तरह से ये परिवर्तन का दौर आया। फिर उसके बाद जो इन कॉलोनियों के बसने के बाद परिवर्तन आया सेक्टर का।
जी।
जब पहला गुरुग्राम का सेक्टर चार और सात बना, जिसमें सेक्टर चार सात बना, तो वो सेक्टर की पहली शुरुआत थी, वो भी खेतों के बीच में बना था। आज वो वो भी खेतों में।
अच्छा, वो भी?
अगर बात करी जाए, मैं अगर शहर के दोबारा चित्र मेरे जो हम बचपन से दे सुनते आए, देख कुछ देखा है कुछ सुना है कुछ, तो बात कहूँ तो सेक्टर चार में मेरे, मैं अपनी बात करूँ, आप रेलवे रोड पे जाएंगे, मेरे फादर आज भी हैं, हमारा कुआं होता था जहां आज इनॉक्स माल है, Inox mall, Inox sorry, Inox mall है, उसके यहाँ पहले कभी हीरो सिनेमा होता था, पंजाब के हीरो सिनेमा, उसका नाम बदला फिर जय सिनेमा हुआ।
ओके। जी जी। INOX. जी जी। अच्छा, हीरो सिनेमा पहले। अच्छा।
उसके साथ लगता आ, हमारी एक हरियाणा में भाषा शब्द होता है डोला। डोला का मतलब कंबाइन जहाँ होता है, जहाँ ज्वाइंट होता है, उसको डोला कहते हैं एग्रीकल्चर हमारी हरियाणा भाषा, यानी दोनों की बाउंड्री मिलती थी।
अच्छा। जी जी। बाउंड्री।
तो अगर मैं अपनी बात करूं जिसमें मेरे बाप दादा ने, मेरे परदादा ने हल चलाया, खेती की, तो हमारी रेलवे ऑन रेलवे रोड पर जय सिनेमा जहाँ है, ये माल है, उसके आइनॉक्स, उसके बिल्कुल लगती हुई जमीन थी जो रेलवे, जिसमें इलाहाबाद बैंक हमारी, अगर मैं पेरेंटल जमीन की बात करूँ, आज हमारी नहीं है, उसका हमें मुआवजा मिला, लेकिन अगर बात करें कहीं ना कहीं वो अटैचमेंट आज भी जिंदा है, क्योंकि मुझे मेरे पिताजी से सुना है तो वो कहते हैं कि हम यहाँ एग्रीकल्चर, वहीं हमारा कुआं, मैंने अपनी याद में कुआं रखा, एक्वायर होने के बाद वो कुआं मैंने अपनी याद में देखा, अब तक था।
आईनॉक्स, आईनॉक्स है जहाँ पर। जी, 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 जी। <laughs> जी, जी। अच्छा।
बाद में कुछ ओन चौराहे के पास साइड में कुआं होता था, जहाँ नक्शा लगा था उसकी बैक में कुआं था, वो मेरे दादा परदादा ने बनाया था।
तो मतलब ये सारी चीजें आपने देखी, इसलिए फिर आपके दिमाग में भी आया होगा।
आहिस्ता आहिस्ता परिवर्तन, हाँ, कुछ चीजें हमने देखी, कुछ सुनी सुनी। अब आती है कि ये बदलता हुआ शहर बना, उसके बाद आती है कि बात के आप जो कह रहे थे कि गुड़गांव से गुरुग्राम क्यों, तो निश्चित है कि एक बड़ा प्यारा शब्द है, कहते हैं कि जिसका इतिहास अच्छा होता है उसका भविष्य अच्छा होता है।
अच्छा, पहले सुन। जी। गुड़गांव से गुरुग्राम। जी। जी।
यदि आपके घर में किसी कारण से आपके बच्चे का नाम बिगड़ जाए तो आपके मन में क्या क्वेश्चन रहेगा? निश्चित है, चाहे प्यार में बिगाड़ा हो, चाहे चिढ़ाने में बिगाड़ा हो, कई बार बच्चे चिढ़ाने में बिगाड़ देते हैं, जैसे किसी का रंग काला है तो कालू कहने लग जाते हैं, अनेक इस तरह के नाम समाज समाज में समाज में कह देते थे।
जी, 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 जी। पहले कह देते थे, जी, जी।
वो मजाक मजाक में शुरू होता था, फिर लोगों ने उसे पुकारना, लेकिन कहीं ना कहीं जो माँ बाप है या भाई है, उस नाम को निश्चित है कि उसे पीड़ा भी होती है, तो ठीक करने की कोशिश करता। उसी प्रयास में वो मेरा, मेरे इलाके से, इस धरती से जिसने जन्म लिया, जो मेरा गौरव है, उस प्रेम के नाते मेरा मन का भाव था कि हम गुरु द्रोण की भूमि पर रहते हैं और जिस पर इतिहास बड़ा अच्छा है और उस इतिहास की अनदेखी हो रही है, वो नाम ही हमारा गौरव है, क्योंकि गुरु द्रोण के नाम थे पूरे विश्व में अगर कोई नाम गुरु पर है तो हमें इस बात की जब हमने अपने मन से आत्मचिंतन करते हैं तो महसूस करते हैं कि पूरे भारतवर्ष में अगर कोई एक विश्व कहूँ, भारत को, पूरे विश्व में अगर कोई नाम गुरु के नाम पर शहर है तो वो हमारा गुरुग्राम है।
जी। जी, जी, जी।
और उसका नाम आज दिन, क्योंकि जब चर्चा होती थी बचपन से इस बात की, तो गुड़गांव के कारण कई बार नया आदमी जो बाहर का आता था बोला गुड़ की मंडी थी, अनेक अनेक नाम से उसका अंदाजा लगाता था।
जिस चीज़ का पता नहीं वो अपने मन से धारणा है।
आ, अनेक अंदाजे उस नाम के साथ अंदाजे उसको यही नहीं पता था गुड़गांव क्यों है।
जी।
तो जब गुरुग्राम हुआ तो इसके पीछे कि हमारा इतिहास गौरवशाली है, उस इतिहास को जागृत करने की आवश्यकता है, हमारा नाम बिगड़ा है उसको ठीक करने की आवश्यकता है। ये मन से बचपन से भाव था और परमपिता परमात्मा ने जैसा जैसा समय दिया उसको प्रयास किया। तो एक और बड़ा कारण है कि ये मुहिम क्यों सफल हुई, उसका कारण है कि मैं parminder kataria एक किसान का बच्चा हूँ, साथ में एक इंडस्ट्री एम्प्लॉइज यूनियन लीडर भी रहा हूँ, इंडस्ट्री में काम किया है।
जी, जी।
मेरी बात क्यों सुने किसान के बेटे की? नहीं सुनेगा, स्वाभाविक है, एक आम आदमी कह रहा है उसकी बात नहीं सुनते। यदि परमपिता परमात्मा आपके चैनल के माध्यम से बात बहुत ज़्यादा लोगों में जाएगी, सुनी भी ज़्यादा जाएगी, जैसे आपके माध्यम से, या किसी पोस्ट के कारण उसकी बात ज़्यादा सुने।
जी, जी। जी। जी।
जब परमपिता परमात्मा ने ये प्रयास मन से था, बचपन से था और इसका हम प्रयास भी कर रहे थे, लेकिन उसको साकार करने का अवसर जब मिला, जब मैं deputy mayor बना, उस नाते से जब भी कार्यक्रम में जाना हुआ, मैंने एक हस्ताक्षर अभियान चलाया, छोटे छोटे कार्यक्रम करे। मैं अगर शुरुआत करूं, हस्ताक्षर अभियान चलाया।
जी, जी, जी।
अगर हस्ताक्षर की बात करें तो सबसे पहला हस्ताक्षर मैंने सुरेंद्र पाल जी, जो महाभारत सीरियल बड़ा मशहूर रहा है बी आर चोपड़ा का, उसमें सुरेंद्र पाल जी ने द्रोणाचार्य की भूमिका अदा की थी।
जी, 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 जी।
तो मन में आया कि हम हस्ताक्षर किससे कराएं, हमारी सारी टीम बैठी कि भाई हम ये मुहिम शुरू करना चाहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति से कराएं जिसका चित्र दिमाग में रहे, तो उसने रिलेट करता हाँ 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 उन वही थे।
जो रिलेट करता हो या और वैसे भी सीरियल में सबसे पहले उनको देखते हैं तो वही छवि दिमाग में रहती है।
तो उस दिमाग में थी। मैंने सुरेंद्र पाल जी से बात की कि भाई साहब आपने द्रोणाचार्य की भूमिका अदा की है, हम आपको द्रोणाचार्य रूप में देखते हैं।
जी, जी, जी।
और मैंने कहा वैसे मैं, मेरा मन का और मेरी टीम का मन का भाव है, हम गुड़गांव का नाम गुरुग्राम का नाम। उसने कहा बहुत अच्छी बात है।
जी, जी।
तो मैंने कहा वैसे आपका सहयोग चाहिए। तो उसने कहा मेरे से क्या सहयोग चाहिए? मैंने कहा जी पहला हस्ताक्षर हम हमने एक मांग रखी, मेरी मांग गुरुग्राम, एक डायलॉग था हमारा।
जी, जी।
तो बोला जी हमने ये रखा, एक उस पेपर पर हमने लिखा हस्ताक्षर अभियान कि मेरी मांग गुरुग्राम, उस नाते से सहमति देने की।
जी, जी।
तो पहला हस्ताक्षर आपसे करना चाहते हैं। उसने कहा ठीक है। वो आए, हमने यहाँ दिल्ली रोड गार्डन में बड़ा अच्छा कार्यक्रम हुआ, कम से कम दो ढाई हज़ार आदमी इकट्ठा हुआ उस दिन। दो ढाई हज़ार उस दिन पहले दिन हस्ताक्षर, उनके हस्ताक्षर के बाद दो ढाई हज़ार हस्ताक्षर हुए। उसके बाद ये मुहिम लगातार चली। फिर उसमें हमने नगर निगम में हाउस में पास कराया। तो ये प्रोसेस था।
जी।
हम ये नहीं कहते कि हमने प्रयास, हम भी उसमें एक ये जो परिवर्तन का उसकी एक कड़ी है हम भी। तो हाँ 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 बिल्कुल।
और उम्मीद की किरण जो है सबसे पहले वही है जो आगे की पूरी डेवलपमेंट करती है, तो वो किरण आप थे।
तो मैं हाँ तो मैं ये बात कहूँ, मेरे कई साथी, मैं नाम नहीं लेना चाहूँ काउंसलर, बोला parminder ये क्या काम करने का है, ये कोई काम करने का है, कुछ और करो ना।
अच्छा, डिमोटिवेशन भी मिला होगा।
मैंने कहा ठीक है, हाँ ठीक बोला। तो मैंने उसको कहा यार देखो अपने अपने जीवन के ध्येय हैं, हर आदमी अपने ध्येय और उद्देश्य के लिए जीता है।
जीवन का अलग अलग मतलब से जिया जाता है। तो मेरा जीवन के मैं गुरुग्राम की धरती पर इस गौरव के नाम को लौटाने के लिए जीवन को समर्पण करना चाहता हूँ, इस नाते से प्रयास शुरू किया है। और
पर अभी जो सीरीज अभी यहाँ हम कहें कि आपने बहुत लंबा टाइम गुरुग्राम की धरती पर बिताया, यहीं पर आप पैदा हुए, किसान के बेटे हैं, तो आपको लगता है कि जो मिलेनियम सिटी, साइबर सिटी अब हम कह रहे हैं, जो नाम दिए जा रहे हैं, क्या वो गुरुग्राम उस कैटेगरी में फिट बैठ रहा है अब?
हाँ हाँ। नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं।
जो हमें ज़रूरत है ना, देखो ए की सरकार, बी की सरकार, सी की सरकार, किसी की सरकार बने, मैं किसी सरकार के ऊपर अच्छा बुरा नहीं कहना चाहता, सब सरकारें अच्छी हैं, लेकिन ये विषय एक है कि हमें सभी सरकारों को सोचना पड़ेगा इस गौरव को बढ़ाने का काम।
जी। जी। जी, जी। जी।
तो मेरा मानना गौरव के बढ़ाने के लिए तीन चार चीज़ें कुछ ठीक हुई हैं, कुछ और करने की आवश्यकता है जिसकी समय समय पर मांग रखते हैं।
जी, जी।
गुड़गांव गुरुग्राम की एंट्री पर लगना चाहिए कि द्रोणाचार्य की नगरी आ रहे हैं।
जी।
गुरुग्राम की एंट्री के जितने भी रास्ते हैं, चाहे वो किसी भी रास्ते से आता है, दिल्ली से आने वाला रास्ता हो, रिवाड़ी से आने वाला रास्ता हो, झज्जर से आने वाला रास्ता हो, बहादुरगढ़ से आने वाला रास्ता हो, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हमारी सीमाएं मुख्य रोड हैं, वहाँ की एंट्री पर, गुरुग्राम जिले की एंट्री पर लगना चाहिए कि माँ शीतला की भूमि पर जा रहे हैं, गुरु द्रोण की भूमि पर जा रहे हैं, एकलव्य की भूमि पर जा रहे हैं, पांडवों के शिक्षा स्थल पर जा रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसा मनोभाव जब जागृत होगा जब हम एंट्री पर उनकी कोई ना कोई छवि देखेंगे।
जी। जी, जी।
ऐसा मन का प्रयास है, प्रयास करेंगे। पहला तो है ये होना चाहिए। दूसरा प्रयास है, ग्राम से अर्थ है जहां भाईचारा हो, ग्राम का अर्थ है शालीनता हो, ग्राम का अर्थ है स्वच्छता हो।
जी।
तो स्वच्छता का मामला भी हमारा कमजोर, हम कहें उसकी बहुत आवश्यकता करने की आवश्यकता है। हमारे जल स्रोत के बहुत से पॉइंट हैं जो तालाब हैं, उनको ठीक करने की आवश्यकता है।
जी, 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 जी।
तो इस तरह के अनेक कामों की आवश्यकता है। इसको अगर गुरुग्राम को सार्थक बनाना है, जिस तरह से हम पैंसठ परसेंट रेवेन्यू देते हैं, जिस तरह की हमारे यहाँ भाईचारा है, जिस तरह से मिनी भारत के लोग रहते हैं, मिनी क्या मिनी विश्व के लोग रहते हैं, ये परमपिता परमात्मा की कृपा है कि यहाँ पर आ, हर देश का व्यक्ति रहता है, हर प्रदेश का व्यक्ति रहता है।
जी, जी।
और प्रदेश में कोई माइनॉरिटी में नहीं है, हर एक की अच्छी अच्छी कम्युनिटी है, अच्छे अच्छे उनके हर प्रदेश के यहाँ पर संगठन है और उस संगठन में अच्छी आबादी है।
जी, जी।
तो ऐसा नहीं कि नेतृत्व कमजोर है कोई कमजोर है, नेतृत्व की तरफ से आबादी के आधार पर सबका उचित स्थान है और सब संगठन बनाकर अपनी अपनी उपस्थिति भी दर्ज करते हैं। तो ये सौभाग्य है, तो इसको और ऊंचाइयों पर ले जाने की आवश्यकता है।
अभी तो हमने गुरुग्राम के बारे में बात करी और अब हम जो है बात करेंगे parminder kataria जी के बारे में। बहुत ज्यादा लोग मेरे से कोरिलेट भी करेंगे कि सौम्य स्वभाव की बात करें, सहज स्वभाव की बात करें, शालीनता की बात करें, तो इन तीनों में एक व्यक्ति फिट बैठते हैं और वो है parminder kataria जी। कभी ही शायद किसी ने आपको गुस्से में या ऐसे किसी से बातचीत करते हुए देखा हो, तो ये शुरू से ऐसा स्वभाव है या फिर चेंज हुआ है या किया गया है? क्योंकि कई बार होता है ना कि नहीं हम तो पहले ऐसे थे अब ऐसे हो गए, तो कैसे?
सबसे पहले तो अच्छी बात आपने मेरे बारे में आकलन किया। हर व्यक्ति सौम्य बनना चाहता है, व्यवहार कुशल बनना चाहता है। ये जो आप क्वालिटी कहते हैं, ये हर मन के मन की इच्छा है, किसी से पूछना।
जी। जी।
मेरा सौभाग्य आपने जो मुझे क्रेडिट दिया, इसके लिए मैं तहे दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ और आपको जिन्होंने ये बात आप तक पहुंचाई है तो उसके लिए भी धन्यवाद करता हूँ। अब आती है कि व्यवहार क्यों है।
जी।
इसमें बड़े कारण मेरे पिताजी हैं, बड़े कारण मेरी दादी है।
जी।
जीवन में अस्थाई मेंटेन करना, लंबे समय अगर किसी व्यवहार को मेंटेन करना है तो वो बाय नेचर होगा।
जी।
लंबे समय आप दिखावटीपन में लंबे समय नहीं रह सकते, संभव ही नहीं है सब।
जी।
क्योंकि अगर किसी पानी को आप रोकोगे तो जब वो टूटेगा तो उससे ज़्यादा गति से जाएगा।
जी, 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 जी।
तो इस तरह से बनावटी नेचर लंबे समय नहीं रह सकता। आ, मेरी दादी का मेरे जीवन में बहुत प्रभाव है। उन्होंने हमें बहुत अच्छी शिक्षा दी। हमें सबसे पहले तो मुझे आज एक बड़ा अच्छा उदाहरण दूँ, मुझे आज भी दादी की घटना याद है और मैं बार बार प्रणाम करता हूँ जो हमें संस्कार करो।
जी।
मुझे मेरी दादी अनपढ़ थी, मुझे दस पाँच तक पहाड़े मेरी दादी ने सिखाए, सौ तक गिनती मेरी दादी ने सिखाई।
अच्छा।
अनपढ़ थी, बड़ी इंटेलिजेंट थी, बड़ी सहनशील थी।
जी।
अच्छा कद था, मुझे याद है मेरी दादी का कम से कम पाँच फुट नौ इंच कद था, शरीर की बड़ी तगड़ी थी, लेकिन आ, मुझे बहुत कुछ सिखाया। तो एक वो जातिवाद का विरोधी थी मेरी दादी।
अच्छा।
मेरी दादी ने कभी भी, मेरी दादी छुआछूत की बहुत विरोधी थी।
अच्छा।
हाँ, उन्होंने कभी इस बात पर जोर नहीं दिया। उन्होंने बल्कि कहा, हर बार कहती थी कि भाई आदमी में आदमी का फर्क नहीं होना चाहिए। ये मेरी दादी के, मेरे पिता के संस्कार हैं।
बहुत खूबसूरत। जी।
तो मेरे पिताजी ने हमें, बात करूं कि हम ठीक क्यों हैं, हमारे पिताजी ने बचपन से हमसे खूब मेहनत कराई, खुद भी की और कराई भी।
जी।
तो आ, मैं मैं अगर बचपन के बचपन की बात करूं तो आ, हमारे यहाँ पशु को डांगर कहते हैं हरियाणवी भाषा में, डांगर मैंने चराया, सब्जी मंडी मैंने सब्जी ढोई।
जी, जी, जी।
तो अगर हमसे खूब तो काम कराया, जब काम कराया तो निश्चित है कि जब खेत में सभी लोग एक साथ लग के काम करते हैं तो कायिक अंतर है और साथ में, तो इसका बड़ा कारण रहा।
जी। हर वर्ग साथ में, बिल्कुल साथ में बैठते हैं।
एक और बड़ा कारण मुझे लाभ मिला, राजनीति क्षेत्र मेरे लिए बड़ा उपयुक्त रहा, जो मेरे को बचपन में वो बाय डिफ़ॉल्ट कहूँ, बाय इत्फाक कहूँ, मेरे फादर, मेरे ताऊजी बड़े, मेरी दादी बड़ी एजुकेशन पे जोर देती थी।
जी।
तो मुझे याद है मेरी दादी अनपढ़ थी और हम बिल्कुल किसान परिवार से थे। मेरी दादी ने मेरे ताऊजी को छप्पन में ग्रेजुएशन कराई थी।
56 में।
उन्नीस सौ छप्पन में मेरे ताऊजी ने ग्रेजुएशन की थी। उन दिनों गांव का गिना चुना कोई व्यक्ति ग्रेजुएशन करता था। तो मेरा सौभाग्य है, मेरे ताऊजी बड़े अच्छे थे, उन्होंने मुझे बड़े अच्छे संस्कार दिए। तो अगर परिवार की बात करूं तो वो जो संस्कार के रूप में मिले, हमसे काम कराया, तो ये भेद ही नहीं रहा।
जी।
मुझे याद है बचपन से हमें मंडी में रेहड़ी वाले के साथ भी काम करना पड़ा, सब्जी ले जाते थे तो रेहड़ी वाले से भाईचारा था, भाई सब्जी दे के आते थे, पल्ली लेके आते थे, उससे मित्रता थी।
जी, जी।
तो कहने का मतलब है, आदमी से आदमी का किस बात का भेद?
जी जी।
जिम्मेवारी समय समय पर बदलती रहती है, किसी भी व्यक्ति की हो सकती है। अगर विचार की अहमियत तो विचार की है और सीधे सीधे जिससे विचार मिले वो मेरा, तो इस बात का तो प्रभाव ही नहीं रहा।
जी।
अगर व्यवहार कुशलता की बात करें, सम जिसमें आप किसी भी रूप से उसे पुकार सकते हैं, वो सीधा सीधा है कि आदमी में आदमी का अंतर है। पोस्ट अस्थाइयाँ हैं, चाहे वो सामाजिक रूप की जिम्मेवारियां हो या राजनीतिक रूप की जिम्मेवारी हो या प्रशासनिक जिम्मेवारी, ये सब अस्थायी है, ये स्पेशल ड्यूटी के लिए है।
जी। जी।
अदरवाइज तो उसी समाज में हम जैसे सब जगह एक हैं।
हिस्ट्री में कैसे रुचि है? क्योंकि ज्यादातर लोग ये भी सोचते हैं कि अगर बाय चांस गुरुग्राम में कुछ जानना है तो फटाफट नंबर डायल किया जाए parminder kataria, अगर राजनीति कुछ आंकलन लेना है तो फटाफट डायल किया जाए parminder kataria, किसी एरिया के बारे में या कोई जनसंख्या का विश्लेषण करना है तो फटाफट आपको कॉल किया जाए।
हाँ। चलो ये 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 ये
तो मतलब हिस्ट्री में रुचि है या फिर इतने सालों से लगातार देखते आ रहे थे तो वो हो गया, इत्तेफाकन भी होता है कहीं तो हो गया।
मैं दोनों पहले पहले तो मैं आपको धन्यवाद करता हूँ कि आपने ऐसे सम्मान समेत मुझे बताया है कि भाई इस आकलन, यदि पत्रकार ये आकलन मेरे बारे में करता है, मेरे लिए सम्मान की बात है, उसके लिए मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप मुझ पर ऐसा विश्वास करते हैं। उसका कारण है, एक तो हिस्ट्री में मेरा इंटरेस्ट है।
जी।
मेरी माताजी की हिस्ट्री बड़ी अच्छी थी।
अच्छा।
हाँ, मुझे कहानियों के माध्यम से बहुत कुछ चीज़ सिखाई। समाज में आज भी मैं कहीं मीटिंगें होती हैं, कहीं बात होती है, तो मैं उदाहरण के तौर पर छोटी-छोटी कहानियाँ सुनाता हूँ। और वो कहानी क्षेत्र की लेकर हो सकती है, धर्म को लेकर हो सकती है, सामाजिक रूप से बुराइयों को दूर करने के लिए, इसमें मेरी माताजी का बहुत प्रभाव रहा। दूसरा, इस धरती से जन्म लिया है जन्म, तो इसकी बेसिक जानकारी हमको है।
जी जी।
और फिर क्या हुआ कि लंबे समय से जो मैं एक बात कह रहा था, राजनीति क्षेत्र में उपयुक्त होना मेरा इत्फाक से शुरुआत लगा दिया, परिवार का आशीर्वाद लगा लो। उसका कारण क्या रहा, मेरे फादर भी नौकरी करते थे, मेरे ताऊ जी भी नौकरी करते थे।
जी।
तो गांव में सामाजिक बंधन है कि भाई निमंत्रण, हम सबसे बड़े गांव के रहने वाले हैं, गुरुग्राम गांव का रहने वाला हूँ, तो सामाजिक रूप से आना जाना, दुख सुख का आना जाना होता है, एक सामाजिक जिम्मेवारी है।
जी जी।
परिवार से आज भी समाज में ये होता है कि परिवार से एक व्यक्ति जाए, तो उस स्थिति में क्या था, फादर की और ताऊजी की नौकरी होना, आ, साथ में भाइयों का इंटरेस्ट ना होना, तो उस कारण ये जिम्मेवारी मुझे रही।
जी।
मुझे याद है मैं दूसरी क्लास में शादियों में अकेला जाना शुरू हो गया गाँव के।
अच्छा, दूसरी क्लास से ही?
हाँ हाँ जी, कन्यादान डाल के आना, घर के ने पैसे दे दिए, भाई फलाने के शादी है बेटी की, कन्यादान ना, उसकी सगाई में जाना है, उसके डेथ, हाँ उसका कारण है दूसरी क्लास, क्योंकि दूसरी क्लास मैं कह रहा हूँ, मैं तीसरी क्लास से तो मंडी जाना शुरू हो गया था।
अच्छा। इतने में तो आधी चीजें तो पता भी नहीं होती, दूसरी क्लास तो बहुत छोटी सी एज है। अच्छा।
यहाँ आपके बिल्कुल नज़दीक नहीं रहा बाबू, जब सब्जी मंडी, आज भी सब्जी मंडी है, लेकिन आड़त अब ट्रांसफर होगी खांडसा मंडी।
अच्छा।
पहले आड़त भी यहीं लगती थी, आड़ते आड़ती यहीं सुबह नीलामी करते थे सामान की, यानी सब्जी की नीलामियाँ लगती थी, बोलियाँ लगती थी, तो पहले आड़त भी यहीं थी।
अच्छा। अच्छा।
<clears throat> तो तीसरी क्लास मेरे ख्याल पिचासी छियासी में तो ट्रांसफर हो गई थी, जब नौ दस, मैं कहूँ दस साल की उम्र थी तब तो मंडी ट्रांसफर हो गई थी। मैं उससे पहले सब्जियां यहाँ रिक्शा में बैठकर आता और घर के मुझे रिक्शा में बैठा देते और यहाँ से ये समझो गुरुद्वारा के पास से मंडी थी, गुरुद्वारा से अपने घर तक गुड़गांव तो पैदल जाते थे, पल्ली लेके जाते थे। तो वो आदतन काम करने की आदत रही, इस कारण लगा लो जैसे आदत पर छोटी क्लास में कम उम्र में जाने का सामाजिक बात सुनने का अवसर मिला, क्योंकि टाइम पास कहीं ना कहीं किसी की सुनते हैं और सुनते हैं वो सीखते हैं।
अच्छा। जी, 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 जी।
याद मैं अगर <clears throat> हिंदी बोल रहा हूँ <clears throat> तो यहाँ पैदा हूँ इसलिए हिंदी बोल पा रहा हूँ। यदि मैं किसी साउथ में पैदा होता तो मेरी हिंदी ऐसी नहीं हो सकती थी। तो नेचुरल के संस्कार के रूप में जो जैसे जैसे काम करा तो मंडी पे जाना शुरू हुआ, ब्याह शादी में जाना शुरू हुआ, तो उसका व्यवहार का, हिस्ट्री का जानकारी बढ़ती चली गई।
जी, जी। कुछ क्विक क्वेश्चन पूछूँगी क्योंकि समय सीमा भी बहुत हमारे पास लिमिटेड है।
हाँ,
पसंद क्या है parminder kataria को, खाने पीने की बात करें?
चटनी रोटी, हम तो बिल्कुल साधारण रोटी खाने वाला है, बिल्कुल।
अच्छा।
मुझे आप चटनी रोटी दे दो और उसके साथ लस्सी मिल जाए, गुड़ मिल जाए तो बहुत बढ़िया। चटनी के साथ मक्खन हो, अगर मैं कहूँ मेरा अच्छा पकवान अगर कोई है तो रोटी हो, गर्म रोटी हो जिसपे मक्खन जो है पिघले।
<laughs> जी। अच्छा, वैसा ही पसंद है।
<laughs> ऐसा नहीं, मक्खन मक्खन की उस रोटी की तपत में उसे पिघलना चाहिए, वो गर्म रोटी।
और फ्री टाइम में क्या करते हैं parminder kataria कभी?
हाँ,
मतलब बुक्स पढ़ना पसंद है, हिस्ट्री के बारे में जानना पसंद है, मूवीज़ वगैरह?
मैं लोगों से बात ना, मेरे को कोई मूवी का भी ऐसा शौक नहीं है, बस चर्चा असल में 90% मुझे बातों नहीं स्वभाव है मेरा, तो मेरे को फुर्सत रहती नहीं, कोई ना कोई मिलता रहता है, तो मैं आए दिन या तो बात कर रहा हूँ या बात सुन रहा हूँ, तो ऐसा फ्री टाइम मिलता नहीं।
<laughs> जी।
अगर मैं बात करूँ तो हर दिन की मैं लिस्ट बनाता हूँ, तो मेरे कुछ ना कुछ काम रह जाते हैं जो मुझे अपने अंदर अगर महसूस होता है कि कई बार मेरे को काम 10 मिनट में करना चाहिए, उसमें कई बार आधा घंटा लग जाता है, क्योंकि मैं जहाँ जिसके पास बैठा उससे बातों में लग गया। जब हम बातों के हुकारे और बातों के सवाल जवाब के जवाब देने शुरू करते हैं तो समय का पता ही नहीं लगता, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट है कुछ उससे जानने का, कुछ बताने का।
जी, जी।
बताने में भी आनंद है और जानने में भी आनंद है, तो इसमें समय का पता ही नहीं लगता।
कोई एक-एक आदत जो आपको लगता है कि ये अच्छी है, ये मुझे और इसके ऊपर और बेहतर होना चाहिए, और कोई एक आदत जो लगता है नहीं अब मुझे इसको छोड़ देना चाहिए?
हाँ, मेरा मीठा मेरी कमजोरी है।
<laughs> जी।
हाँ, मैं मीठा ना चाहते हुए रोज़ मैं अगर बात करूँ, कल भी मैं किसी शादी में किसी मेरे राव साहब मित्र उनसे बात कर रहा था, तो शादी में थे, तो मैंने कहा भाई मैं ना रोज़ कोशिश करता हूँ, जैसे ड्रिंक करने वाला व्यक्ति है, वो कहता है यार ड्रिंक सबको पता खराब है, वो कहता है यार आज मैंने पी ली, कल बिल्कुल नहीं पीऊँगा, छोड़ दूंगा।
जी। जी। नहीं पीऊँगा। जी, जी।
कल फिर आता है तो फिर वो शुरू बोला आज आज और पी ले। तो इस तरह से मैं रोज़ सोचता हूँ, हालांकि मेरे को कोई शुगर नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन वेट मेरा 90 प्लस है, तो मन में कई बार ख्याल आता है वेट ज़्यादा है। कई बार हम चर्चा भी करते हैं कि मीठा नुकसान करता है, तो वातावरण भी बना हुआ मीठा के मीठे के विरोध का वातावरण बना हुआ है।
जी, जी। <laughs> जी।
किसी समय हो सकता है मीठा ताकत हो, लेकिन आज के दिन मीठे के विरोध का वातावरण है। तो मन में रहता है कि उसको सुनकर के भी <clears throat> कल से मीठा कम कर
और अच्छी कौन-सी है?
दूँ। अच्छी
जो लगता है कि भई इसको कंटिन्यू रहना चाहिए।
अच्छी मैं समाज में खुश रहता हूँ और आनंदित रहता हूँ, समाज के बीच में रहना
कभी डीमोटिवेट भी हुए हैं आप कि लगा है कि नहीं मैं बहुत लोगों के लिए बहुत कुछ करता हूँ, समाज में बहुत कुछ करता हूँ, बट उस तरीके से प्यार, स्नेह या एक रिस्पेक्ट नहीं मिल पा रही, तो कभी कुछ ऐसा फील हुआ है?
चाहिए। ऐसा है, देखो उसके दो हैं। कई बार हम किसी के लिए बहुत अच्छा करते हैं तो निश्चित है कि उससे उतना रिस्पॉन्स नहीं आता, तो निश्चित है कि नकारात्मक भाव पैदा होता है।
जी।
ये स्वाभाविक क्रियाएं हैं। कोई व्यक्ति कहे कि धूप का असर नहीं आएगा, रोशनी होगी तो अंधेरा खत्म होगा, स्वाभाविक है कि हम किसी से बहुत अच्छा करते हैं, वो उस तरह का व्यवहार नहीं करता तो थोड़ा सा उनमें से, लेकिन उसका मन में अपने आप को स्वयं का बैलेंस कर लेते हैं।
जी। जी।
उसका बैलेंस है कि अपने आप से स्वयं से कई बार हम बहुत अच्छा किया उसने रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो मैं कई बार अपने साथियों से कई बार हम आपस में बैठते हैं, यार उसका ऐसा किया, वो ऐसे गड़बड़ कर गया, या ऐसे गड़बड़, ऐसी चर्चाएं आम समाज में मित्रों के साथ होती है।
जी। जी।
तो उसका आ, उस समय चर्चा में उसकी आलोचना भी हो जाती है, हम सब जैसे किसी तरह की बात उसने ठीक नहीं करा, ठीक ना करना भी आलोचना, ये शब्द कहना भी आलोचना का पार्ट है।
जी, जी, जी।
तो उसका एक है कि जब हम उसका विश्लेषण करते कि यार वो उस आदमी का हमने बहुत अच्छा नहीं किया, लेकिन उसने हमारे लिए बहुत अच्छा कर दिया, तो वो भी तो इसी समाज का पैदा है।
जी।
तो इसका एक है कि जब हमारे हाथ की पांचों उंगली एक जैसी नहीं है, हम सबका परिवार के व्यक्ति का एक जैसा नेचर नहीं है, तो निश्चित है कि कोई भी व्यक्ति एक जैसा रिस्पॉन्स देगा संभव ही नहीं है।
जी, जी, जी।
तो इस बात पर आकर सभी बात पर जो उन्नीस इक्कीस मन के उतार चढ़ाव होते हैं वो बैलेंस हो जाते हैं।
जी। अंत में यही जानना चाहूंगी, आप तो बहुत कूल माइंडेड हैं, ठीक है, बट आज के युवा की अगर बात करें, बहुत जल्दी हाइपर हो जाते हैं या फिर कभी फेलियर हो जाता है लाइफ में, या फिर कोई रिलेशनशिप में कुछ हो गया, या फैमिली ने कभी कुछ कह दिया, बहुत चीजें हैं जो बहुत जल्दी टूट जाती हैं, ऐसा लगता है कि अब जिंदगी खत्म। क्या मैसेज देना चाहेंगे आप उनको?
देखो, कभी भी किसी चीज की, मैं अपने जीवन का एक उदाहरण देकर मैं अपने आप बता रहा हूँ, ये आपसे साथ सबके साथ शेयर कर रहा हूँ।
जी। जी।
एक तो ये विश्वास करें कि प्रभु कभी गलत काम नहीं करता।
जी।
हमारे साथ प्रभु है, सब कुछ ठीक करेगा। जब हम किसी पर विश्वास व्यक्त करेंगे, उस परमपिता परमात्मा की किसी नाम से आप पुकार सकते हैं। वो शक्ति अल्लाह के नाम से हो सकती है, माँ शीतला के नाम से होती है, खाटू श्याम के नाम से होती है, जिसमें आपकी श्रद्धा है।
जी। जी।
सबसे पहला तो उस श्रद्धा के प्रति विश्वास होना चाहिए कि भाई हम बैलेंस कैसे करें कि सब कुछ हम निर्णय करने वाले नहीं हैं और सब कुछ हमारे अनुसार नहीं होने वाला। तो एक तो आशाएं ना रखें, अगर आशाएं कहीं टूटती हैं, मोरल क्यों डाउन होता है, कहाँ तकलीफ होती है, हम किसी से आशा लगा देते हैं तो आशा का टूटना ही तकलीफ है।
जी। हम्म।
तो आशाएं ज़्यादा ना रखें और उस पर विश्वास रखें, जो कुछ ठीक होगा। मैं अपना उदाहरण देता हूँ, मैं एक फैक्ट्री में वर्कर था, तो नौकरी छूट गई। तो मुझे पता है कि उस दिन, जिस दिन नौकरी पाने के लिए मुझे दो साल आईटीआई करनी पड़ी, एक साल अप्रेंटिसशिप करनी पड़ी, एक साल दो साल ट्रायल कर, दो साल ट्रेनिंग करनी पड़ी, मतलब सात साल की कार्य। अगर मैंने नौ साल आईटीआई से लेकर अगर बात करूं तो मैंने 91 में शुरू करी थी, दस साल का समय था।
जी, जी।
दस साल में पाँच साल तो ट्रेनिंग के निकल गए, चार छः साल तो ट्रेनिंग के लिए, चार ही साल जो हुई।
जी, जी।
तो उसके बाद ट्रेनिंग के निकलने में चार साल लगे, तो लगा यार इतने साल करी मैंने तो नौकरी गई। लेकिन जो प्रभु करता अच्छा करता है। फिर अपना व्यापार चल निकला। अगर वहाँ यूनियन लीडर का चुनाव हार गया था, तो ये लगता था कि निराश मत, चुनाव भी हार गए, कंपनी ने मुझे वीआरएस भी दे दिया, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं आ रही, हिम्मत नहीं आ रही ना कि आशाएं दूसरा रूप बदल दिया कि प्रभु जो करता है अच्छे करता है, तो उसका अच्छे परिणाम आए।
जी।
हम पॉजिटिव रहेंगे तो उन सब चीज़ों से, क्योंकि नकारात्मक भाव ही सबसे बड़ा मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। मन को हारने नहीं देना।
जी।
जिस तरह से रात होना तय है और दिन का उदय होना भी तय है, उसी तरह अगर जीवन में तकलीफ आई है तो उस तकलीफ की समाप्ति का भी तय है, सूर्य उदय होना तय है, रात होनी तय है। तो जब तय है तो काहे के लिए घबराहट है। मेरे जीवन में बहुत उतार चढ़ाव, आपको भी पता होगा, बहुत उतार चढ़ाव, कभी हिम्मत नहीं आ रही और समय समय पर आ, सब चीज़ ठीक होती भी गई। और रहा सा जीवन में हम हर दिन अच्छे करने का प्रयास करें। परमात्मा सबसे बड़ा तो शुक्रगुजार इस बात का, आज का दिन परमात्मा ने मुझे जीवन के लिए दिया, इससे बड़ी पॉजिटिव बात। मेरे आप विश्लेषण करके देखना, समाज में बहुत लोग हैं जिनकी पचास साल तक आयु नहीं रही। परमात्मा ने मुझे उन लोगों से तो आगे बढ़ाया जो चालीस साल में चले गए, अड़तालीस में चले गए, उनचास में चले गए।
जी।
मैं तो उससे आगे हूँ, मुझे तो परमात्मा ने उससे ज़्यादा दिया। हमें पीड़ा क्या है, दूसरे को ज़्यादा मुझे कम है। कई बार हमें आशा क्या है ना, तो हम कहें कि परमात्मा ने मुझे आज जीवन दे रहा है, कितनी सांसें दी हैं आज, अगर उनकी कैलकुलेशन करूं, मुझे आज देखने का दिया है, मुझे अच्छा सुनने का दिया है, मुझे अच्छा भोजन दिया है, अनेक चीज़ें पॉजिटिव चीज़ें हजारों हैं, नेगेटिव जो है गिनती की है।
जी, जी। जी, जी। जी।
नेगेटिव को आप उंगलियों पर गिन सकते हैं, पॉजिटिव इतनी है जिनका आप विश्लेषण करते करते पूरा दिन निकल जाएगा, उनका विश्लेषण नहीं कर पाएगा। अगर आप किसी को देखें, हॉस्पिटल जाएं, हमारी उम्र का व्यक्ति किसी बड़ी बीमारी से जूझ रहा है और मैं स्वस्थ हूँ, तो मैं कितना अच्छा हूँ, मुझे कोई इच्छा नहीं पूरी हुई मान लो, तो उसकी तो पीड़ा है।
जी। जी।
तो उसके विपरीत यदि हम विश्लेषण करेंगे किसी और से, तो हम कहेंगे यार बड़े आनंदित है, परमात्मा ने मुझे वो दे रखी। जब ये मन में भाव आओ तो आपकी निराशात्मक भाव समाप्त हो जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद parminder जी हमारे साथ बात करने के लिए।
ठीक है, धन्यवाद जी।
तो ये थे हमारे साथ parminder kataria जी, जिन्होंने गुरुग्राम के कुछ ऐसे पहलू बताए जो शायद गुरुग्राम के बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। गुड़गांव से कैसे गुरुग्राम हुआ, किसने बनाया, किसने ये सोच रखी, कौन सी वो उम्मीद की किरण थी, उनसे आपको आज मिलवाया है। और अगली बार भी कोशिश करेंगे कि गुरुग्राम के बारे में और जानने का प्रयास करें हम आ, अपने इस पॉडकास्ट के जरिए। बट आपसे रिक्वेस्ट है कि इस पॉडकास्ट के बारे में आपका क्या कहना है। और एक बहुत ही अच्छी बात जो parminder kataria जी ने बताई कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। तो आज जो युवा हैं उन्हीं से रिक्वेस्ट है, हारिए मत, लाइफ बहुत लंबी है, बहुत कुछ है जो होना बाकी है और सब कुछ उसके ऊपर छोड़ दीजिए, आप सिर्फ अपना कर्म कीजिए। इसी तरीके से हमारे साथ बने रहे और देखते रहे आपका अपना चैनल वायरल सच।
नमस्कार।